आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आपको किस तरीके से आपके ऑल इंडिया बार के पेपर को अटेम्प्ट करना है, सॉल्व करना है, ताकि आपको मैक्सिमम अमाउंट ऑफ नंबर मिल पाए, वो भी मिनिमम अमाउंट ऑफ समय के अंदर। मतलब तीन घंटे का जो समय यहाँ पे दिया है उसमें मैक्सिमम नंबर हम कितना ला सकते हैं, वो चीज को कैसे आपको करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। पेपर कैसे अटेम्प्ट होता है, क्या टिप्स मतलब कुछ पता होनी चाहिए, क्या क्या चीजें ऐसी होती है जो कि आपको ध्यान में रखनी है, कौन सी गलती नहीं करनी है, सारी बातें हम लोग यहाँ पे करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और साथ ही में अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा Sambhav Law को जरूर से करिए, बिकॉज हम लोग यहाँ पे रोजाना जो आपके पोस्ट ग्रेजुएट स्टडीज होती हैं कि आपका ग्रेजुएशन के बाद लॉ के क्या क्या चीजें होती हैं उससे रिगार्डिंग videos हम लोग डालते हैं, तो जरूर सब्सक्राइब करिए। ठीक है, अब यहाँ पे चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस बात से कि देखिए ये जो पेपर है आपका, आपको एग्जैक्टली ऐसा ही मिलेगा। और यहाँ पे आपको देखो पहला काम पेपर मिलते ही क्या करना है ना, आपको ये चीज देखना शुरू करना है कि पेपर के अंदर वो क्वेश्चंस कौन से हैं जिनका कि आंसर बेयर एक्ट के अंदर से निकल रहा है। ठीक है, बिकॉज आपके पास सारी की सारी बेयर एक्ट तो होंगी ही मेन मेन, जिसमें से क्या आप आंसर अपना खोल के देख पा रहे हो, तो उन क्वेश्चंस को पहले आइडेंटिफाई करना आप शुरू करो। ठीक, यहाँ पे अगर आप देखोगे उस चीज को पकड़ने का तरीका क्या है, जैसे मान लो यहाँ पे लिखा है the title of the constitution of India is laid down in, मतलब टाइटल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो कहाँ दिया है, उसके यहाँ पे आपके ऑप्शंस दिए हैं। तो मतलब ये बात पक्की है, ऑप्शन से हमको देख पता चल रहा है कि ये चीज का आंसर बेयर एक्ट के अंदर ही होगा। फिर देखो भाई दूसरा क्वेश्चन है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस होते हैं फंडामेंटल राइट्स के, वो किस पार्ट के अंदर दिए हुए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में। अब इसके लिए अगर आप सीधे सीधे कॉन्स्टिट्यूशन की बेयर एक्ट भी खोल लोगे, जैसे मान लो अगर मैं यहाँ पे खोलता हूँ बेयर एक्ट को, अगर आप खोलते हो बेयर एक्ट को तो यहाँ पे आप देखो ये पार्ट थ्री लिखा हुआ है कि फंडामेंटल राइट्स का अपना होता है, तो आपका सीधे सीधे आंसर यहाँ पे जो part three of the constitution है वो यहाँ पे आपका हो गया, उसमें आपको कुछ नहीं करना है। इसके अलावा यहाँ पे ये पूछा है कि भाई एंटी डिफेक्शन लॉ है वो आपका किस अमेंडमेंट के थ्रू अपना आया है, तो आपको वो जाके बेयर एक्ट के अंदर आपको बेसिकली नोट्स वाली जो बेयर एक्ट होती है ना, शॉर्ट नोट्स वाली बेयर एक्ट, बेसिकली एक क्वेश्चन भी आया था स्टूडेंट्स का कि सर शॉर्ट नोट वाली में और नॉर्मल वाली में अंतर क्या होता है। देखिए जो शॉर्ट नोट वाली होती है ना उसके अंदर आपका बेयर एक्ट भी दिया रहता है, और बेयर एक्ट के बाद जैसे मैं अगर आपको इसके एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं यहाँ पे थोड़ा सा कि किस तरीके से रहता है, ये आपका देखिए बेयर एक्ट दी हुई है, ठीक है, इसमें आपका देखिए सिंपल सिंपल प्रियम्बल लिखा हुआ है, लेकिन प्रियम्बल के अलावा उसके नीचे फिर दो तीन पॉइंट्स में लिखा रहेगा कि ये जो पर्टिकुलर चीज है इससे जुड़ा हुआ ये केस लॉ के अंदर क्या था, या इस पर्टिकुलर पॉइंट का एक्सप्लेनेशन क्या दिया हुआ है, दो तीन चीजें उसमें लिखी रहती हैं जो कि रेफरेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से काम आती है। तो आपको ये समझ के चलना है कि आप कोशिश करो कि जो यूनिवर्सल की या कोई अच्छे पब्लिकेशन की अगर आपके पास बेयर एक्ट आपको मिल जाए जिसमें शॉर्ट नोट अच्छे से दिए हुए हैं, आप उसी को लेके जाओ, ताकि जो कुछ आंसर्स होते हैं ना जो आपको बेयर एक्ट के आसपास वहां से मिल सकते हैं, वो भी कभी-कभी होता है निकल आता है बेयर एक्ट के अंदर से, तो वो ध्यान रखिएगा कि जो नोट्स वाली अच्छी बेयर एक्ट है आप उसी को लेके एग्जाम के अंदर हॉल में अपना जाओ, एक बात का ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसके बाद ये तो आपका हो गया किस तरीके से आपको करना है। अब यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन है आपका कि आर्टिकल थर्टीन क्लॉज टू जो था आपका वो लॉ जो है इसके अंदर मीनिंग क्या होती है, जैसे अगर वायलेट होता है तो फंडामेंटल राइट्स वाइड डिक्लेयर किए जाएँगे कि किस चीज़ में किस केस से बोला गया था। अब ऐसे जो क्वेश्चंस हैं आप बेरैक के अंदर से सॉल्व डायरेक्टली नहीं कर सकते हो, आपको उसके लिए नॉलेज होनी चाहिए उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की। तो इन क्वेश्चंस को आपको बाद में करना है। पहले आप क्या कर रहे हो, पहले आप कैलकुलेट करने बैठे हो कि भाई ऐसे कितने क्वेश्चंस हैं जो कि भैया मैं सीधे बेरैक के अंदर से आंसर कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पे मुझे दिखा एक क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, उसके बाद मैं नीचे और गया तो फिर मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आर्टिकल 16 के अंदर ये सीधे सीधे देखो लैंग्वेज पूछ ली कि क्या क्या है, वो मुझे पता है, मैं वहां से डिफाइन कर सकता हूँ। एक ये देखो पूछा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड किस मतलब उसका पार्ट है, किस पर्टिकुलर उसका पार्ट है चीज का। तो ये मैं अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड जाके ढूंढूंगा बेरैक के अंदर कि किस पर्टिकुलर सेक्शन की हेडिंग है, मुझे ये आंसर मिल जाएगा। तो ये भी हो गया। तो ऐसे मैंने ढूंढते ढूंढते पहले पेज में ही अपना एक दो तीन चार और ये देखो यहाँ पे फिर से आ गया आर्टिकल 143 के अंदर भैया ये बता दो कि कितने आपके जो आ, वो है जजेस की जरूरत होती है वो अपना पूछ लिया, वो भी बेरैक के अंदर दिया हुआ, ये अपना चार हो गया, ये भी देखो पांच यहाँ पे हो गया। सीधे सीधे फिल इन द ब्लैंक्स के थ्रू लैंग्वेज इन्होंने पूछी है। तो आपको सबसे पहला काम यही करना है कि हर जो आपके हंड्रेड क्वेश्चन है उसमें जाके पहले यही काम करो कि ऐसे क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई करो और उसके हिसाब से फिर अपना जो जो बेरैक के अंदर उस चीज का आंसर दिया है तुरंत तुरंत खोल के आंसर ढूंढ के वहीं पे उसको ओ एम आर शीट में मार्क करके खत्म कर दो। पहला काम तो ये हो गया भाई। अब एक चीज का ध्यान ये रखिएगा कि आप ओ एम आर शीट में पहले तो पेंसिल यूज करिए और उसके बाद फिर पेन यूज करिएगा, बिकॉज देखिए क्या होता है कभी कभार ना आंसर गलत मार्क हो जाता है, ओ एम आर शीट गंदी हो जाती है, अगर आपने पेन से एक ही बार में कर दिया फिर आप चेंज नहीं कर पाओगे। तो रबर और पेंसिल अपनी लेके जाओ, पेंसिल के थ्रू पहले मार्क कर लो और उसके बाद क्या करना है कि जब फाइनल आपके पास दस मिनट बचे हो पेपर के, जाके उसी को पूरे को काला काला कर देना, अपनी पेन से उठा के मिटाने की भी ज्यादा जरूरत वहां पे नहीं पड़ती। ये आपका सबसे बेस्ट तरीका रहता है पेपर को सॉल्व करने का, इस चीज का ध्यान रखिएगा। अब जब आपने ये वाला काम कर लिया कि बेरैक्ट के अंदर से जो जो आंसर्स थे वो आपने पता कर लिया भाई कौन से क्या है, अगला जो आपका काम है वो है तुक्केबाजी वाले क्वेश्चंस को आंसर करना। अब ऐसा होगा कि आपने भाई देखो सब्जेक्ट्स की पढ़ाई तो थोड़ी बहुत करी होगी अपने लॉ स्कूल में, नहीं तो अभी जब तैयारी कर रहे थे तब करा होगा। तो आप ये समझ के चलो कि जो ये पेपर होता है ना इसके अंदर जो भी सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन आते हैं ना वो सीक्वेंस में होते हैं। जैसे कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ अगर शुरू हुआ तो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ पहला क्वेश्चन जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये सारे एक साथ कॉन्स्टिट्यूशन के होंगे, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन लगातार चलेगा, फिर उसके बाद यहाँ से देखो बाइफर्केशन हो गया, आईपीसी चालू हो गया, आईपीसी के देखो क्वेश्चंस यहाँ पे आपको मिलते चले गए बैक टू बैक, ठीक है। उसके बाद जब ये खत्म होगा फिर आपका यहाँ पे देखो सीआरपीसी शुरू हो गया, ठीक है। CrPC question back to back back to back आए जा रहे हैं, अपना यहाँ तक देखो सीआरपीसी चल ही रहा है, चल ही रहा है। तो आप इस तरीके से ना जाके, जैसे मैंने यहाँ पे लाइन बनाई है ना, वहां पे आप जाके लाइन बना लो कि भैया सीआरपीसी के क्वेश्चन जो है वो कहाँ तक आ रहे हैं मुझे वो पता चल जाए। ये देखो यहाँ तक सीआरपीसी था, यहाँ पे देखो सीपीसी शुरू हो गया, तो यहाँ पे मैं बड़ा बड़ा सीपीसी लिख दूंगा, यहाँ पे मैं पेंसिल से जाऊंगा, यहाँ पे मैं लिख दूंगा सीआरपीसी, ठीक है, बड़ा बड़ा, क्योंकि आपका बाइफर्केशन सीधा सीधा पेपर के अंदर दिया रहता है। आप जाके ये लिख लो, आपको इससे पता है कि सीआरपीसी कहाँ है, सीपीसी कहाँ है, पूरा पेपर आपने कर लिया। उसके बाद जो सब्जेक्ट की नॉलेज आपको अच्छे से है, जैसे मान लो कॉन्स्टिट्यूशन आपको अच्छे से आता है, आप जाके उसके क्वेश्चन में तुक्का मारना शुरू करो कि भाई जैसे अब मैं तुक्का मारने बैठा क्वेश्चन यहाँ पे अपना इसमें मान लो क्वेश्चन नंबर फोर में कि क्या था, किसमें आर्टिकल इसमें दिया हुआ है। अब क्या खेल है कि मुझे पता है केशवानंद भारती केस जो है वो अपना बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के बारे में था। सज्जन सिंह केस एकदम शुरुआती केस था, जिसमें कि बात करी गई थी कि जो आपके आर्टिकल्स होते हैं, उनमें किस तरीके से मतलब आप समझ लो सीरीज़ ऑफ़ केसेस है, सज्जन सिंह, शंकरी प्रसाद, फिर आईसी गोलकनाथ, फिर अपना किशन भारती, सबसे पहला केस है तो इसमें तो ये चीज़ नहीं आई होगी। इंदिरा साहनी का जो केस है, वो आपका रिजर्वेशन से जुड़ा हुआ एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट है तो उसके अंदर भी ऑब्वियसली बात है, वो भी आंसर नहीं हो सकता। तो जो फाइनल आंसर आपका है, वो आपका Golaknath versus state of Punjab का ही होगा बिकॉज़ केशवानंद भारती में हमें पता है ये चीज़ अपना बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के बारे में था, ये यहाँ पे था तो गोलकनाथ ही इसका यहाँ पे कहीं ना कहीं आंसर होगा। तो इस तरीके से आपको पता चल जाता है गेस वर्क कर करके ऑड वन आउट निकाल निकाल के भाई आंसर अपना क्या हो सकता है। ठीक है, ये केस लॉ वाले क्वेश्चंस के ऊपर वर्क करता है और आपको डिफरेंशिएशन कैसे करना है कि पहले ही मार्क कर लो कौन से सब्जेक्ट का क्वेश्चंस कहाँ कहाँ तक है रेंज पूरी क्या है और उसके हिसाब से सॉल्व करते हुए जाओ। सिंपल एज दैट और ये काम आप करते हो ना, मेरे बात मान के चलो आपने अगर मेजर मेजर सब्जेक्ट्स मैंने बताए हैं अपनी वीडियो में, जहाँ पे मैंने पंद्रह से लेकर बीस दिन में कैसे आपको तैयारी करनी है, उसके बारे में मैंने आपको बताया, अगर आपने वो सब्जेक्ट्स पढ़ लिए बेरैक्ट आप लेके गए, वो करके आराम से आप समझ लो यार, पचास से लेके सिक्सटी नंबर तो बिना कुछ करे आएगा। मेरी बात मानो, बिना कुछ करे आएगा। And apart from that also एक बात आप ये भी समझो कि जब पेपर के हॉल में आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हो तो जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है या फिर जो मेरे साथ के भी स्टूडेंट्स रहे हैं या फिर जिन्होंने भी पेपर दिया है, वहाँ पर जो एग्जामिनेशन हॉल होता है, वहाँ पे थोड़ा सा माहौल ऐसा होता है कि आपको अगर थोड़ा आजू बाजू पूछना है या वो करना है, थोड़ा सा दिक्कत उतनी नहीं होती। बिकॉज़ इन्विजिलेटर भी जान रहा है यार कि जो है बच्चे हैं उनको अपना मतलब सीधे सीधे भाई वकील बनना ज़्यादा कोई इसमें फ़ायदा है नहीं वो करके रोक राख के। तो कुछ जगहों पे तो काफ़ी फ्रीडम होती है, कुछ जगहों पे कम फ्रीडम होती है तो वो भी थोड़ा बहुत आप अगर आजू बाजू पूछना चाहो तो वो भी करके भी आप आराम से पाँच दस नंबर को तो ऐसे ही निकाल लोगे। जहाँ पे आप कुछ दिक्कत आपको नहीं होगी, पाँच दस नंबर कई जगह बीस नंबर का भी मान लो एग्जामिनेशन हॉल में बिल्कुल ही एकदम चिल माहौल है तो वैसे चला गया। अगर मान लो बिल्कुल ही स्ट्रिक्ट है तब तो चलो वो चीज़ नहीं होगा। कुछ जगह पे बिल्कुल स्ट्रिक्ट होता है, बिल्कुल ही वो लोग अलाउ ही नहीं करते एकदम मतलब समझ लो कैमरा लगा है और इन्विजिलेटर्स भी खड़े हैं तो वो तो फिर नहीं हो पाएगा। लेकिन जहाँ पे थोड़ा सा माहौल एकदम चिल है ना, वहाँ पे तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चल जाता है। तो ये बेसिकली तरीका होता है पेपर को सॉल्व करने का। जो बातें थी वो मैंने आपको सारी समझा दी, कैसे होना है, किस तरीके से पेपर को सॉल्व करना है वो भी मैंने आपको समझा दिया। बेरैक वाले क्वेश्चंस को पहले जाओ मार्क करो, उसके बाद उनको सॉल्व करो पहला अपना आधा एक घंटे में। फिर ये मार्क करना शुरू करो कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के क्वेश्चन है वो कहाँ तक है, सीपीसी कहाँ तक है, सीआरपीसी कहाँ तक है, और फिर उसके हिसाब से उस सब्जेक्ट को खोल के उसमें से तुक्का लगाना शुरू करो एक एक करके। इवन ऐसा भी हो सकता है कि जो आंसर्स हैं, जैसे मान लो इसमें आर्टिकल थर्टीन क्लॉज टू दिया, तो अगर थर्टीन क्लॉज टू आप खोलोगे बेरैक के अंदर तो उसके नोट्स में आपको हो सकता है आंसर कभी कभी मिल जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। वो डिपेंड इस चीज पे करता है कि आप जो बेरैक्ट है वो कौन सी लेके जाओ, सिंपल एज दैट. तो आई होप इस वीडियो के थ्रू आपको थोड़ा बेनिफिट हुआ होगा कि आपको समझ में आएगा पेपर आपको कैसे सॉल्व करना है, क्या चीजों का ध्यान रखना है। Apart from that I wish you the very very best of luck for your future success. Bye.